देश में सार्वजनिक परिवहन के सबसे बड़े साधन का परियाय बन चुकी भारतिया रेल का सफर आज 170 साल का हो गया है 16 अपरेल 1853 को पहली ट्रेन बोरी बंदर मुंबई स्टेशन से ठाने के मध्य चलाई गई थी तब से लेकर अब तत भारतिया रेल ने आत्मा निर्भर भारत की मिसाल कायं कर दे हुए अभूत पूर्व उपलब्दिया हासिल की है इस 21 सदी में भारत के तेज विकार चली है भारतिया रेलवे का भी तेज विकार भारतिया रेलवे में तेज सुधार के सारी बातें बहुत जरूरी हैं एक दौर था जब भाब के इंजन से ट्रेनों का संचालन किया जाता था लेकिन आज देश में विक्सित और अत्यात्मिक तक्नीक से निर्मित सेमी हाई स्पीड वंदे भारत प्रेने पूरे देश में चला ही जा रही है अपने इस सफर में भारत या रेल ने ना केवल जमू कश्मीर में चिनाब नदी पर बने विश्व के सबसे उचे रेल्वे ब्रिस जैसे कई वर्ल्ड ग्लास इंफ्रास्ट्रॉक्चर्टर्स का निर्माट कर मिसाल कायम की है बलकि विभिन विश्वस तरिया रेल्वे स्ट चालित ट्रेन सुरक्षा प्रणाली कवच के माध्यम से यात्रियों का सफर अत्यधिक सुरक्षित हुआ है वही देश में हाइटेक लचबी कोचेज एवं विस्टाडों कोचेज से यात्रियों के सफर का अनभव पूरी तरह से पदल गया है तेजी से आधुनिक होती भार चालित ट्रेन से यात्रियों कोचेजन पर के किया गया है ? स्टेशनों पर रिकॉर्ड संख्या में लिफ और एस्केलेटर्स लगाए गये हैं। रिकॉर्ड टादाद लोको प्रोडक्शन किया गया है और तीस गती शक्ती कार्गो टर्मिनल स्थापित किये गये हैं। विरासत भी और विकास भी के मंत्र को साकार करते हुए भारतियरेल टेश के विभिन टूरिस्स सरकिट्स में भारत गौरव ट्रेन का संचालन कर धार्मिक एवं सांस्प्रतिक विरासत से जुड़े पर्यटन को भी पढ़ावा दे रही है। हर कसोटी पर खराउत रेगी।